दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा के सामान्य अध्ययन खंड के लिए आज के वीडियो में प्रस्तुत है शिक्षण और शोध अभिवृत्त खंड के अंतर्गत महत्वपूर्ण टॉपिक शोध यानी research का अर्थ, परिभाषा, प्रकार से संबंधित महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों, ये टॉपिक असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा के साथ नेट जेआरएफ प्रथम प्रश्न पत्र के लिए भी बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री, शोध का अर्थ, प्रकार और शोध की प्रणाली। सबसे पहले आइए जानते हैं शोध का अर्थ क्या होता है। दोस्तों, शोध यानी research जो है वो ज्ञान का प्रथम विस्तार है और शोध के द्वारा हम नए तथ्यों को ढूंढते हैं। तो याद रखिएगा, शोध ज्ञान का प्रथम विस्तार है और इसके द्वारा हम नए तथ्यों को ढूंढते हैं। शोध के अगर जो हम देखें तो कुल चार अंग होते हैं। कौन-कौन से? पहला तो ये है ज्ञान क्षेत्र के किसी समस्या को सुलझाने की प्रेरणा। दूसरा है शोध में विवेकपूर्ण अध्ययन शामिल होता है। इसके अलावा शोध में प्रासंगिक तथ्यों का संकलन किया जाता है और इसके परिणाम स्वरूप निर्णय लिए जाते हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, आपसे अगर जो कोई शोध के बारे में पूछता है तो आप ये बता सकते हैं कि शोध ज्ञान का विस्तार है। शोध के द्वारा हम नए तथ्यों को ढूंढते हैं और शोध के कुल चार अंग हैं: ज्ञान क्षेत्र के किसी समस्या को सुलझाना, विवेकपूर्ण अध्ययन, प्रासंगिक तथ्यों का संकलन और परिणाम स्वरूप निर्णय। देखिए, शोध की प्रक्रिया में समस्या के कथन के बाद परिकल्पना की रचना की आवश्यकता होती है। परिकल्पना क्या है? तो परिकल्पना व्यापक और विस्तृत रूप से फैलकर या विस्तार पूर्वक सोचना परिकल्पना है, जिसके आधार पर हम मन की भावना को प्रकट करते हैं। और जो शोधकर्ता होता है उसको ऐसी परिकल्पना बनानी चाहिए जिसकी परीक्षा की जा सके कि वो कल्पना सत्य है या असत्य। और दोस्तों, परीक्षण या टेस्टिंग से उत्तम परिकल्पना का जन्म होता है। आइए देखते हैं शोध के प्रमुख प्रकारों के बारे में। दोस्तों, शोध के कई प्रकार होते हैं। इनमें जो मुख्य हैं वैज्ञानिक शोध, सहसंबंधात्मक शोध, प्रयोगात्मक शोध, ऐतिहासिक शोध, विवरणात्मक शोध, मूल्य या मौलिक शोध, इसके अलावा प्रयुक्त शोध और अप्रयोगात्मक शोध तथा क्रियात्मक शोध। तो अब हम इन शोध के प्रकारों के बारे में थोड़ा-थोड़ा विस्तार से जानेंगे ताकि आप सभी साथी इससे जो है जान सकें कि शोध के जो प्रकार हैं उनकी मुख्य विशेषताएं क्या हैं, उनकी कमियां क्या हैं और कौन-कौन सी प्रविधियों का प्रयोग इनमें किया जाता है। तो सबसे पहले वैज्ञानिक शोध या साइंटिफिक research के बारे में जानते हैं।
दोस्तों, आप जानते हैं किसी समस्या या प्रश्न का समाधान करने का क्रमबद्ध और वस्तुनिष्ठ प्रयास वैज्ञानिक शोध कहलाता है। वैज्ञानिक शोध में शोधकर्ता एक नियंत्रित और आनुभविक अनुसंधान करता है, इसलिए इससे प्राप्त निष्कर्ष अधिक निर्भर योग्य होते हैं। और एक विचारक हैं कर्लिंगर। याद रखिएगा, कर्लिंगर के अनुसार स्वाभाविक घटनाओं का क्रमबद्ध, नियंत्रित, आनुभविक और आलोचनात्मक अनुसंधान जो घटनाओं के बीच कल्पित संबंधों के सिद्धांतों और प्राकल्पनाओं द्वारा निर्देशित होता है, इसको साइंटिफिक research यानी वैज्ञानिक शोध कहा जाता है। बेस्ट एवं काहन के अनुसार दोस्तों, साइंटिफिक research किसी नियंत्रित प्रेक्षण का क्रमबद्ध और वस्तुनिष्ठ अभिलेख और विश्लेषण है, जिसके आधार पर सामान्यीकरण, नियम या सिद्धांत विकसित किए जाते हैं। आइए जान लेते हैं दोस्तों वैज्ञानिक शोध की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं। तो देखिए, वैज्ञानिक शोध में किसी समस्या समाधान का एक वस्तुनिष्ठ और क्रमबद्ध प्रयास किया जाता है। इस तरह के शोध दृश्य अनुभवों पर आधारित होते हैं। शोध की जो कार्यविधि होती है वो वैज्ञानिक यानी क्रमबद्ध, वस्तुनिष्ठ और तार्किक होती है और इस शोध में किसी नियम, सिद्धांत या सामान्यीकरण के विकास पर बल दिया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, वैज्ञानिक शोध में शोधकर्ता अपने प्राप्त परिणाम और निष्कर्ष को एक खास ढंग से प्रस्तुत करता है ताकि पाठक को किसी प्रकार का कोई संदेह, अस्पष्टता आदि से ग्रसित न होना पड़े। दोस्तों, वैज्ञानिक शोध की विशेषताओं और गुणों के अलावा इसके कुछ कमियां या दोष भी हैं। देखिए, अध्ययन किए जाने वाले व्यवहार का स्वरूप ही कभी-कभी ऐसा होता है जिसे पूर्णतः वस्तुनिष्ठ, अनुभवजन्य, क्रमबद्ध और नियंत्रित तरीके से अध्ययन नहीं किया जा सकता है। कभी-कभी अध्ययनकर्ता के पास किसी व्यवहार या कारक को सही-सही मापने की तकनीकी क्षमता नहीं होती है और ऐसी अवस्था में किया गया शोध इससे सीमित भ्रामक सूचनाएं प्राप्त होती हैं। इसके अलावा दोस्तों, मनोवैज्ञानिक शोध में प्राकल्पना की जांच करने से प्राप्त आंकड़ों की व्याख्या कई ढंग से की जा सकती है। तो आप जान लीजिए दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और मनोवैज्ञानिक शोध में जो प्राकल्पना की जांच है, इसमें परिणाम ये होता है कि कुछ आंकड़ों से प्राकल्पना की पुष्टि होती है, जबकि अन्य आंकड़ों से प्राकल्पना की पुष्टि नहीं होती, यानी अपुष्टि होती है। इसके अलावा आइए जानते हैं वैज्ञानिक शोध में प्रेक्षण या ऑब्जर्वेशन का क्या महत्व है। तो आप जान लीजिए प्रेक्षण क्या है। दोस्तों, ऑब्जर्वेशन वैसे शोध को कहा जाता है जिसमें शोधकर्ता चरों में बिना किसी तरह का जोड़ तोड़ किए ही अध्ययन से संबंधित घटनाओं का क्रम का अवलोकन करता है। एक तो नेचुरल ऑब्जर्वेशन और दूसरा प्रयोगशाला प्रेक्षण। तो जब किसी स्वाभाविक परिस्थिति में घटनाओं का प्रेक्षण किया जाता है तो इसे स्वाभाविक परीक्षण कहते हैं और वैसे प्रेक्षण प्रयोगशाला प्रेक्षण कहे जाते हैं जिसमें प्रेक्षक घटनाओं का निरीक्षण एक नियंत्रित अवस्था में करता है।
अब आइए देखते हैं दोस्तों, वैज्ञानिक शोध के बाद आइए जान लेते हैं कि सहसंबंधात्मक शोध क्या है, यानी कोरिलेशनल research. दोस्तों, मनोवैज्ञानिक और शैक्षिक शोध में सहसंबंधात्मक शोध काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस शोध के मुख्य समर्थक क्रानबैक और गिलफोर्ड हैं। इन लोगों के अनुसार सहसंबंधात्मक शोध वैसे शोध को कहा जाता है जिसमें शोधकर्ता चरों में जोड़ तोड़ सीधे न करके चयन प्रक्रिया द्वारा करता है। प्रयोगात्मक शोध बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसको एक्सपेरिमेंटल research कहते हैं। दोस्तों, प्रयोगात्मक शोध ऐसा है जिसमें शोधकर्ता अध्ययन किए जाने वाले चर में जोड़ तोड़ चयन के द्वारा न करके सीधे या प्रयोगात्मक रूप से करता है और उस जोड़ तोड़ का पड़ने वाला प्रभाव दूसरे चर पर देखता है। जिस चर में जोड़ तोड़ सीधे किया जाता है उसे टाइप ई स्वतंत्र चर कहते हैं। दोस्तों, एक्सपेरिमेंटल research के कुछ गुण हैं। देखिए, इस तरह के शोध में चूंकि स्वतंत्र चर में जोड़ तोड़ सीधे या प्रयोगात्मक रूप से होता है, इसके परिणाम अधिक विश्वसनीय होते हैं। दूसरी बात ये कि प्रयोगात्मक शोध में स्वतंत्र चर और आश्रित चर के बीच स्पष्ट कारण और परिणाम संबंध स्थापित हो पाते हैं, जिससे प्रयोग के परिणाम और निष्कर्ष में स्पष्टता और वस्तुनिष्ठता अधिक होती है। अब आगे बढ़ते हैं ऐतिहासिक शोध या हिस्टोरिकल research पर। तो ऐतिहासिक शोध क्या है, इसको जान लेते हैं। दोस्तों, ऐतिहासिक शोध से तात्पर्य वैसे शोध से होता है जिसमें बीती घटनाओं का रिकॉर्ड किया जाता है, उसका विश्लेषण कर उसका दुरुस्त सामान्यीकरण किया जाता है, जिससे भूत और वर्तमान की क्रियाओं को समझने में मदद मिलती है और भविष्य में क्या चीज़ें हो सकती हैं उनको समझने में भी सहायता मिलती है। और हिस्टोरिकल शोध याद रखिएगा, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। हिस्टोरिकल या ऐतिहासिक शोध मूलतः क्या था का वर्णन करता है। अगला शोध का प्रकार है दोस्तों विवरणात्मक शोध यानी डिस्क्रिप्टिव research. डिस्क्रिप्टिव research जिसमें वर्तमान समय को संचित किया जाता है, जिसका विश्लेषण और व्याख्या किया जाता है, और ऐसे शोध में अपरिचालित चरों के बीच मौजूदा संबंधों का विश्लेषण किया जाता है, इसे अप्रयोगात्मक या सहसंबंधात्मक शोध भी कहते हैं। ऐसे शोध में क्या है का अध्ययन किया जाता है। तो याद रखिएगा, विवरणात्मक शोध में दोस्तों क्या है का अध्ययन किया जाता है। अगला है दोस्तों मूल या मौलिक शोध यानी फंडामेंटल research. तो वैसे शोध को मूल या मौलिक शोध कहा जाता है जिसमें शोधकर्ता का मुख्य उद्देश्य किसी क्षेत्र में एक सिद्धांत विकसित करना होता है और इस तरह के शोध में वो कुछ व्यक्तियों का चयन निष्पक्ष भाव से करता है और उसके व्यवहारों का अध्ययन कर एक निश्चित सामान्यीकरण करता है।
मौलिक शोध के उद्देश्य क्या हैं? तो आप जान लीजिए, मौलिक शोध बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। इसका उद्देश्य नए तथ्यों और सिद्धांतों का प्रतिपादन करना है। शोधकर्ता का समस्या से प्रत्यक्ष संबंध आवश्यक नहीं है। समस्या का चयन वैज्ञानिक पद्धति से किया जाता है। परिकल्पनाओं का प्रतिपादन पूर्व शोध के निष्कर्षों, सिद्धांतों और अनुभवों पर आधारित होता है। इसकी रूपरेखा लचीली नहीं होती है। शोधकर्ता का विशेष प्रशिक्षण आवश्यक होता है और न्यादर्श का चयन दोस्तों वैज्ञानिक पद्धति से किया जाता है। प्रदत्तों के विश्लेषण में उच्च सांख्यिकी प्रविधियों का प्रयोग किया जाता है। सामान्यीकरण नए तथ्य, सत्य या सिद्धांतों के रूप में होता है और मूल शोध या मौलिक शोध में दोस्तों मूल्यांकन बाह्य होता है। इसमें विशेषज्ञ नियुक्त किए जाते हैं, अच्छे कार्य के लिए उपाधि दी जाती है। इसमें समय अधिक लगता है और मौलिक शोध का क्षेत्र अधिक व्यापक और विस्तृत होता है। साथ ही साथ शिक्षा की समस्याओं का अध्ययन करके व्यवहार विज्ञान का विकास किया जाता है और मौलिक अनुसंधान के निष्कर्ष व्यापक और दूरगामी होते हैं। अगला है दोस्तों प्रयुक्त शोध यानी अप्लाइड research. तो शोधकर्ता प्रयुक्त शोध में सैद्धांतिक संप्रत्यों की जांच वास्तविक समस्या समाधान में करता है। अप्रयोदा अप्रयोगात्मक शोध या नॉन एक्सपेरिमेंटल research क्या है? तो ये एक ऐसा क्रमबद्ध शोध होता है जिसमें शोधकर्ता का स्वतंत्र चरों पर कोई सीधा नियंत्रण नहीं होता, क्योंकि उनकी अभिव्यक्ति या तो प्रारंभ होने के पहले ही हो चुकी होती है या उनका स्वरूप ही कुछ ऐसा होता है कि उसमें जोड़ तोड़ किया ही नहीं जा सकता है। और स्वतंत्र चर और आश्रित चर के विशेष संबंधों के बारे में इन दोनों तरह के चरों में हुए सहवर्ती परिवर्तनों के आधार पर मात्र एक अंदाज लगाया जाता है। इसे विवरणात्मक शोध भी कहा जाता है। दोस्तों, अप्रयोगात्मक शोध की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं? तो अप्रयोगात्मक शोध क्रमबद्ध और अनुभव सिद्ध होता है। इसमें स्वतंत्र चरों पर कोई सीधा नियंत्रण नहीं रहता है। स्वतंत्र चर की अभिव्यक्ति शोध प्रारंभ से पहले ही हो चुकी होती है और शोधकर्ता प्रभाव के आधार पर कारणों का पता लगाने की कोशिश करता है। आगे आइए देखते हैं दोस्तों एक्शन research या क्रियात्मक शोध। तो शिक्षा के क्षेत्र में क्रियात्मक शोध का लक्ष्य शैक्षिक समस्याओं का वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन करना और प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर अपनी कार्य पद्धति में अपेक्षित सुधार लाना है। समस्या हमारी और हल भी हमारा, यही क्रियात्मक शोध का मूल आधार है। क्रियात्मक शोध वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा शोधकर्ता अपने कार्य क्षेत्र से जुड़ी विभिन्न समस्याओं का वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन करता है और कुछ निष्कर्षों के आधार पर कार्य पद्धति में सुधार लाता है और त्रुटियों का निराकरण करता है।
देखिए, एक विचारक हैं स्टीफन एम कोरी, वो कहते हैं कि क्रियात्मक अनुसंधान एक ऐसा अनुसंधान है, यानी जो एक्शन research, इसके द्वारा व्यवहारिक कार्यकर्ता वैज्ञानिक ढंग से अपनी समस्याओं का अध्ययन, अपने निर्णय और क्रियाओं के निर्देशन, सुधार और मूल्यांकन करते हैं। क्रियात्मक अनुसंधान विद्यालय की कार्यप्रणाली में सुधार और परिवर्तन लाने के लिए महत्वपूर्ण है और क्रियाकलापों के संदर्भ में क्रियात्मक शोध की रणनीति की चक्रीय प्रकृति को इंगित करने वाले समुच्चय हैं, जिसमें योजना, क्रिया, अवलोकन और चिंतन का चक्र शामिल होता है। क्रियात्मक अनुसंधान एक ऐसी सुव्यवस्थित एवं अन्वेषणात्मक क्रिया है जिसका उद्देश्य सुधार और परिवर्तन से संबंधित व्यक्तियों द्वारा किए जा रहे वर्तमान प्रयासों का अध्ययन करना और उसमें संरचनात्मक परिवर्तन लाना होता है। जैसे एक शिक्षक का अपने शिक्षण कार्य को अधिक प्रभावशाली बनाने के उद्देश्य से तथा एक विद्यालय प्रशासक का अपने प्रशासन को अधिक सुदृढ़ बनाने के लिए किया गया अध्ययन भी इस श्रेणी में आता है। क्रियात्मक शोध दिन प्रतिदिन की स्वाभाविक परिस्थितियों की समस्याओं को पहचानने, अध्ययन करने और समाधान खोजने की ओर प्रवृत्त होता है। औपचारिकताओं तथा जटिलताओं पर कम ध्यान देने और कम समय, धन और श्रम से समस्या का समाधान संभव होने के कारण यह विधि अत्यंत ही लोकप्रिय होती जा रही है। एक्शन research के कुछ उद्देश्य जान लेते हैं। दोस्तों, क्रियात्मक शोध का उद्देश्य विद्यालय और कक्षा की कार्यप्रणाली में सुधार लाना है। शोधकर्ता का समस्या से प्रत्यक्ष संबंध होता है। समस्याएँ अनुभवजन्य होती हैं। परिकल्पनाओं यानी हाइपोथेसिस का प्रतिपादन कारणों के विश्लेषण पर आधारित होता है और क्रियात्मक शोध की रूपरेखा लचीली होती है। शोधकर्ता को विशेष प्रशिक्षण की आवश्यकता नहीं होती है। न्यादर्श का चयन उद्देश्य के अनुरूप किया जाता है। प्रदत्तों के विश्लेषण में सरल सांख्यिकी का प्रयोग किया जाता है और कार्यक्षेत्र की समस्या का समाधान व्यवहारिक रूप से होता है। और आप जान लीजिए दोस्तों, इसमें शोधकर्ता स्वयं निर्णय लेता है कि समस्या के समाधान में कहाँ तक सफलता मिली है और शोधकर्ता को सफलता मिलने पर फीडबैक या पुनर्बलन मिलता है। दोस्तों, क्रियात्मक शोध में समय कम लगता है, इसका क्षेत्र सीमित और स्थानीय होता है। विद्यालय और कक्षा शिक्षण में सुधार लाया जाता है और शोधकर्ता अपने कार्य कौशल को प्रभावी बनाता है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो अनुसंधान निष्कर्ष स्थानीय परिवेश में उपयोगी होते हैं। किसी विशिष्ट संदर्भ में समस्या का निदान और समाधान प्राप्त करना इसका उद्देश्य होता है। कार्य विश्लेषण पर बल देता है। इसका उद्देश्य व्यावसायिक प्रकार्यता और कार्यकुशलता में सुधार लाना है। और क्रियात्मक शोध दोस्तों आप जान लीजिए कि किसी दी हुई परिस्थिति में कार्य और निर्णयों की गुणवत्ता को सुधारना ही क्रियात्मक अनुसंधान का लक्ष्य है, जिससे वह परिस्थिति बेहतर और उपयोगी सिद्ध हो सके।
इसके अलावा विद्यालय की दैनिक समस्याओं का विधिवत और वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन करना ताकि विद्यालय की कार्य प्रणाली में अपेक्षित सुधार और प्रगति लाया जा सके, ये जो है क्रियात्मक शोध के अंतर्गत शामिल हैं। इसके अलावा विद्यालय की कार्य पद्धति में प्रजनतंत्र, प्रजातंत्रात्मक मूल्यों का विकास और अनुरक्षण, ये क्रियात्मक शोध में शामिल है। क्रियात्मक शोध की प्रक्रिया क्या है? तो क्रियात्मक शोध की प्रक्रिया में शोधकर्ता अपने कार्यक्षेत्र से जुड़ी विभिन्न समस्याओं का वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन करता है। जो निष्कर्ष निकलते हैं उनके आधार पर कार्य पद्धति में सुधार लाता है, त्रुटियों का निराकरण करता है और इसकी जो प्रक्रियाएँ हैं क्रियात्मक शोध की उसको देख सकते हैं। पहला चरण समस्या का चयन होना है, क्योंकि सारी शोध प्रक्रिया उसी के इर्द गिर्द होती है। समस्या के अभाव में शोध नहीं किया जा सकता है। दूसरे, दूसरा चरण समस्या चयन का कारण खोजा जाता है और कारणों के लिए साक्ष्य एकत्रित किया जाता है। तृतीय चरण में क्रियात्मक परिकल्पना की जाती है और उसके संभावित समाधान दिए जाते हैं, विभिन्न सुझाव दिया जाता है, इसको ही क्रियात्मक परिकल्पना कहते हैं। चौथा चरण कार्यविधि का है कि न्यादर्श या जो आ, उसके सैंपल्स हैं किस स्तर से लिए जाएं ये निश्चित किया जाता है। पंचम चरण में प्रदत्त विश्लेषण यानी प्राप्त जो प्रदत्त हैं आंकड़े हैं उनका सांख्यिकी विश्लेषण, प्रतिशत, ग्राफ आदि का प्रयोग करके किया जाता है और शोध कार्य के पूर्व और पश्चात की स्थिति का तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है। षष्ठम चरण यानी छठा चरण निष्कर्ष निकलता है। इसमें प्रदत्तों के विश्लेषण के परिणामों के आधार पर निष्कर्षों का प्रतिपादन किया जाता है और निष्कर्षों का सैद्धांतिक के बजाय व्यवहारिक स्वरूप प्रस्तुत किया जाता है। इसमें जान लीजिए दोस्तों यहाँ पर कुछ प्राकल्पना क्या है। तो हाइपोथेसिस, जब शोधकर्ता किसी शोध समस्या का चयन कर लेता है तो उसका एक अस्थायी समाधान एक जांचनीय प्रस्ताव के रूप में कार्य करता है और इस जांचे जाने योग्य प्रस्ताव को तकनीकी भाषा में हाइपोथेसिस कहते हैं। कुछ दोस्तों प्रश्नों को देख लेते हैं जो परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहला प्रश्न है, जब सामाजिक शोध की योजना बनाई जाए तो बेहतर क्या होगा? तो विषय से जुड़े साहित्य से परिचय हो, परिचित होना। अगला प्रश्न है, शोध आंकड़ों का आवृत्ति वितरण जो आकार में सम्मित और सामान्य के समान है किंतु उसका केंद्रीय शिखर ज़्यादा ऊंचा हो उसको तुंगक कुदी कहा जाता है। और जब शिक्षाविदों को व्याख्यान देने अथवा कुछ विशिष्ट शिक्षा संबंधी प्रकरणों पर अपनी प्रस्तुति देने के लिए बुलाया जाता है तो उसे सेमिनार या संगोष्ठी कहते हैं। एक शोध प्रबंध में चित्र और तालिकाएं रहती हैं कहाँ पर? तो मूल पाठ में। शोध प्रबंध कथन है, ये तार्किक दृढ़ कथन है शोध प्रबंध। गैर संभाव्यता प्रतिदर्श क्या है? तो ये सोद्देश्य होता है। और मौलिक शोध के सिद्धांतों का उपयोग किया जाता है किसमें? तो अनुप्रयुक्त शोध यानी अप्लाइड research में।
दोस्तों देखिए, हमने पर प्राकल्पना या हाइपोथेसिस को जान लिया। तो मैकगेगन ने, मैकग्यूगन ने दोस्तों अपनी परिभाषा दी है कि दो या दो से अधिक चरों के बीच संभावित संबंधों के बारे में बनाए गए जांचनीय कथन को प्राकल्पना कहते हैं। नल या शून्य हाइपोथेसिस क्या है? तो ये प्राकल्पना है जिसके द्वारा हम चरों के बीच कोई अंतर नहीं होने के संबंध का उल्लेख करते हैं और ये एक काल्पनिक मॉडल है क्योंकि इसका अस्तित्व वास्तविक रूप से तो होता ही नहीं है। एक्स पोस्ट फैक्टो शोध क्या है? तो ऐसा research जिसमें अनुसंधानकर्ता किसी प्रभाव के आधार पर उसके संभावित कारणों का पता लगाने की कोशिश करता है और सचमुच में इस तरह के शोध में घटना घट चुकने के बाद शोधकर्ता शोध का प्रारंभ करता है। प्रभाव आश्रित चर होता है और पहले बीत चुकी घटनाएँ जिन्हें कारण कहा जाता है वे स्वतंत्र चर होते हैं। अब आगे आइए देखते हैं दोस्तों, आप देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है कि शोध समस्या का अर्थ क्या है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। यानी research की या जो शोध की समस्या है वो क्या है। तो आप जान लीजिए दोस्तों, किसी भी मनोवैज्ञानिक और शैक्षिक शोध की शुरुआत एक शोध समस्या की स्पष्ट पहचान से होती है। यानी कोई भी शोध तब होगा जब कोई समस्या स्पष्ट रूप से पहचान में आ जाती है। शोध समस्या ऐसी समस्या है जिसके द्वारा हम दो या दो से अधिक चरों के बीच एक प्रश्नात्मक संबंध की अभिव्यक्ति करते हैं। करलिंगर के अनुसार शोध समस्या एक ऐसा प्रश्न, प्रश्नात्मक वाक्य या कथन होता है जो प्रश्न करता है दो या दो से अधिक चरों के बीच कैसा संबंध है। शोध समस्या की विशेषताएँ क्या हैं? तो दोस्तों, शोध कथन द्वारा दो या दो से अधिक चरों के बीच संबंध की अभिव्यक्ति होती है। इसका अर्थ है शोध समस्या के कथन की अभिव्यक्ति के पहले शोधकर्ता को चरों के बारे में एक निर्णय लेना पड़ता है। शोध समस्या का कथन ऐसा होना चाहिए जिसे आधुनिक विधियों से जांच किया जाना संभव हो। शोध समस्या का कथन ऐसा होना चाहिए कि उसके चरों की माप आंकड़ों का संग्रह करके किया जाना संभव हो। और अब आइए research डिजाइन या शोध डिजाइन के बारे में जानते हैं दोस्तों। तो शोध डिजाइन क्या है आप जान लीजिए, ये एक ऐसी योजना होती है दोस्तों, आप जान लीजिए कि जिससे ये पता चलता है शोध में कितने स्वतंत्र चर प्रयोग किए जाएंगे, उनके कितने स्तर है, बहिरंग चरों को नियंत्रित करने के लिए किन-किन प्रविधियों का प्रयोग किया जा रहा है और आश्रित चरों का मापन किस रूप में हुआ है। तो शोध डिजाइन शोध समस्याओं के बारे में उत्तर प्राप्त करने की वैज्ञानिक परियोजना या रूपरेखा है। तो याद रखिएगा दोस्तों, शोध डिजाइन या research डिजाइन जो होता है ये शोध समस्या के बारे में उत्तर पाने की महत्वपूर्ण रूपरेखा है। करलिंगर के अनुसार दोस्तों, शोध डिजाइन अनुसंधान करने के लिए बनी हुई एक ऐसी परियोजना यानी प्लान तथा संरचना है जिसके द्वारा शोध समस्याओं का उत्तर प्राप्त किया जाता है।
शोध डिजाइन की विशेषताएं क्या हैं? तो शोध के विषयों के बारे में एक अनुभव सिद्ध या आनुभविक सबूत प्राप्त करने की वैज्ञानिक परियोजना। इसकी संरचना ऐसी है कि शोध में प्रयुक्त होने वाले चरों की संख्या, उसके स्तर या मान तथा उनके उपयोग हेतु की जाने वाली सभी संक्रियाओं के एक प्रतिमान प्रस्तुत किया जाता है। शोध डिजाइन शोधकर्ता को शोध के वास्तविक लक्ष्य तक पहुंचने में मदद करता है। और शोध डिजाइन के उद्देश्य क्या होते हैं? तो सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य है कि समस्या समाधान, जो शोध समस्या है उसका सही उत्तर ढूंढना और प्रसरण को नियंत्रित करना, ये शोध डिजाइन के उद्देश्य हैं। आइए प्रश्नों को कुछ नए प्रश्न देख लेते हैं जो परीक्षाओं के लिए अति संभावित हैं। देखिए, महिलाएं पुरुषों की अपेक्षा प्रकृति के अधिक निकट है, ये दृष्टिकोण कैसा है? तो ये अनिवार्यतावादी प्रकार का दृष्टिकोण है। शोध का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो नए तथ्यों की खोज और व्याख्या करना शोध का उद्देश्य है। नमूना लेने की लॉटरी पद्धति का प्रयोग किया जाता है तो यादृच्छिकरण या बेतरतीब संग्रहण के लिए। एक शोध पत्र क्या है? तो समकक्षी पुनरीक्षित मूल शोध या अन्य द्वारा किए गए शोध का मूल्यांकन इसमें निहित होता है। अच्छी शोध नैतिकता की श्रेणी से क्या संबंधित है? तो इसमें साहित्य की समीक्षा जिसमें संगत क्षेत्र के अन्य व्यक्तियों या प्रासंगिक पूर्व कार्यों का योगदान हो, उसे अच्छी शोध नैतिकता कहते हैं। अध्ययन का उच्चतम स्तर क्या है? तो ये सशर्त प्रतिवर्त अध्ययन अध्ययन का उच्च स्तर है। प्रतिदर्श प्रणालियों में से संभाव्यता पर आधारित क्या नहीं है? तो कोटा प्रतिदर्श दोस्तों ये संभाव्यता पर आधारित नहीं है। किसी शोध पत्रिका की गुणवत्ता का सूचक क्या है? तो इम्पैक्ट फैक्टर या प्रभाव गुणक ये किसी शोध पत्रिका की गुणवत्ता का सूचक है। और अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रतिदर्श प्रणाली संभाव्यता पर आधारित है, तो स्तरबद्ध प्रतिदर्श संभाव्यता पर आधारित है प्रतिदर्श प्रणाली। दोस्तों शोध में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य भी आते हैं, कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियां आती हैं। देखिए एक शब्दावली है यादृच्छिकरण या रैंडमाइजेशन, तो इसको जानते हैं रैंडमाइजेशन क्या है। दोस्तों रैंडमाइजेशन ऐसी विधि है जिसमें किसी भी चीज़ को अध्ययन समूह में चुने जाने की संभावना बराबर बराबर होती है। जैसे किसी वर्ग में तीस छात्र हैं जिनमें से हमें बीस छात्रों का चयन यादृच्छिक ढंग से करना है, तो इसके लिए तीस छात्रों का समान कागज़ के टुकड़ों पर लिखकर उसे समान ढंग से मोड़ दिया जाए और सभी को एक डिब्बे में रखकर उसे हिला डुलाकर मिश्रित कर दिया जाए। उसके बाद उसमें से एक एक करके बीस कागज़ के टुकड़ों को निकाल लिया जाए। यह एक यादृच्छिकरण का उदाहरण है।
रेटिंग स्केल research में क्या होता है? तो शोध का एक उपकरण है जिसके माध्यम से प्रेक्षक या रेटर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना को एक दिए गए वर्ग मापने के रूप में मापता है। जब अध्यापक छात्रों में समयनिष्ठता को अत्यधिक ऊंचा, साधारण, कम तथा बिल्कुल ही के वर्ग मापने के रूप में मापते हैं तो ये रेटिंग मापने का उदाहरण होगा। शोध प्रस्ताव तैयार करना, तो शोध प्रस्ताव तैयार करना दोस्तों, शोध प्रस्ताव से तात्पर्य एक ऐसे प्रस्ताव से होता है जिसमें शोधकर्ता किसी शोध समस्या के समाधान के लिए विशेष कार्यविधि, संभावित समय और संभावित धन व्यय आदि का उल्लेख करता है। शोध प्रस्ताव में नौ चरणों का उल्लेख अवश्य होना चाहिए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। शोध प्रस्ताव में कुल नौ चरणों का उल्लेख होना चाहिए। ये नौ चरण कौन है? समस्या का उल्लेख और उसका महत्व, परिभाषा, पूर्वकल्पना, परिसीमा और सीमांकन, संबंधित साहित्य की समीक्षा, प्राकल्पना, विधियाँ, समय अनुसूची, संभावित परिणाम, संदर्भ और परिशिष्ट। ये शोध प्रस्ताव के नौ चरण हैं। आइए परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देख लेते हैं। शोध प्रबंध लिखने का प्रारूप वही होता है जो शोध के लघु शोध प्रबंध का होता है। शोध करने के लिए आरंभिक अनिवार्यता की अपेक्षा क्या है? तो इसमें अनुसंधान प्रश्न तैयार करना ये शोध करने के लिए आरंभिक अनिवार्यता है। कार्योत्तर पद्धति से क्या तात्पर्य है? तो शोधकर्ता किसी व्यवहार या घटना के प्रभाव के आधार पर उसके संभावित कारणों का पता लगाता है, ये कार्योत्तर पद्धति है। गुणात्मक शोध के प्रतिमान को महत्वपूर्ण माना जा सकता है। तो आप जान लीजिए, प्रदत्तों के संग्रहण में इंद्रियानुभविक साक्ष्यों का निम्न से उच्च स्तरीयता की ओर उन्मुखता की विशेषता ये गुणात्मक शोध के प्रतिमान है। शोध के आचार संबंधी मानकों के दिशा निर्देश शामिल नहीं होते हैं किसमें? शोध प्रारूप के लिए। सारांशों निष्कर्षों को अन्य स्थितियों से सामान्यीकृत नहीं किया जा सकता है ऐतिहासिक अनुसंधान के प्रकार के। और देखिए, सैंपलिंग केसेज का आशय क्या है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। समूह, समाचार पत्र, टेलीविजन कार्यक्रम आदि की सैंपलिंग, ये सैंपलिंग केसेज का आशय है। शोध डिजाइन या research डिजाइन क्या है? तो आंकड़ों के संकलन और विश्लेषण के प्रत्येक स्तर के लिए एक ढांचा या तरीका बनाना ये शोध डिजाइन है। अगला है दोस्तों, शोध की अवस्थाओं का सही क्रम क्या है? तो जान लीजिए, सबसे पहले शोध समस्या का निर्धारण, फिर उनकी उद्देश्यों को सूचीबद्ध करना, कार्यप्रणाली, डाटा विश्लेषण और परिणाम और चर्चा, ये शोध अवस्थाओं का सही क्रम है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बेहतर शोध नैतिकता से अभिप्राय क्या है? तो केवल पीएचडी शोध छात्रों को ही विशेष समस्या सौंपना, ये शोध नैतिकता से अभिप्राय है। अगला प्रश्न है, नौ वर्षीय सात वर्षीय बच्चों से ज़्यादा लंबे होते हैं, यह संदर्भ का उदाहरण है। तो ये प्रतिनिध्यात्मक शोध यानी क्रॉस सेक्शनल का उदाहरण है।
आइए अब जानते हैं दोस्तों शोध की रूपरेखा। देखिए, शोध की रूपरेखा में सबसे पहले शीर्षक होता है, उसकी भूमिका होती है, मुख्य भाग होता है, निष्कर्ष होता है, संदर्भ सूची और शोध लिखना शुरू करने से पहले शीर्षक का चुनाव होता है। भूमिका को प्रस्तावना भी कहा जाता है। और आप जान लीजिए दोस्तों, प्रस्तावना के द्वारा शोध के बारे में संक्षिप्त रूप में कहा जाता है। मुख्य भाग में विषय वस्तु के बारे में विस्तार किया जाता है। निष्कर्ष या उपसंहार में शोध का सारांश लिखा जाता है और शोध लिखने के लिए किन किन पुस्तकों, पत्रिकाओं, समाचार पत्र, सरकारी दस्तावेज, शोध लेखों आदि की मदद ली जाती है, उनका नाम संदर्भ सूची यानी बिब्लियोग्राफी में लिया जाता है। अब आइए देखते हैं दोस्तों शोध के चरण। एक विचारक हैं स्लूटर, इन्होंने शोध के कई चरण बताए हैं। शोध विषय का चुनाव, शोध समस्या को जानने के लिए क्षेत्र का सर्वेक्षण, संदर्भ ग्रंथ सूची का निर्माण, समस्या को परिभाषित या निर्मित करना, समस्या के तत्वों का विभेदीकरण और रूप निर्माण। इसके अलावा आंकड़ों से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष संबंधों के आधार पर समस्या के तत्वों का वर्गीकरण, समस्या के तत्वों के आधार पर आंकड़ों और प्रमाणों का निर्धारण, वांछित आंकड़ों और प्रमाणों की उपलब्धता का अनुमान, समस्या के समाधान की जांच, आंकड़ों और सूचनाओं का संकलन, आंकड़ों के विश्लेषण के लिए व्यवस्थित और नियमित करना, आंकड़ों और प्रमाणों का विश्लेषण और विवेचना करना, विवेचना प्रस्तुति के लिए आंकड़ों को व्यवस्थित करना, उदाहरणों का संदर्भ और प्रयोग और शोध प्रस्तुतिकरण के स्वरूप और शैली को विकसित करना। और अन्य दृष्टिकोण से जो शोध के चरण होते हैं उसको जान लीजिए। दोस्तों, इसमें शोध समस्या को परिभाषित करना होता है, शोध विषय पर प्रकाशित सामग्री की समीक्षा करना, अध्ययन के विषय के व्यापक दायरे और इकाई को तय करना, प्राकल्पना का सूत्रीकरण और प्रवृत्तियों को बताना, शोध विधियों और तकनीकों का चयन और शोध का मानकीकरण, मार्गदर्शी अध्ययन, सांख्यिकी और अन्य विधियों का प्रयोग, शोध सामग्री इकट्ठा करना, सामग्री का विश्लेषण करना और व्याख्या करना और रिपोर्ट प्रस्तुत करना। तो ये शोध के प्रमुख चरण हैं दोस्तों। आप जान लीजिए कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक महत्वपूर्ण समाजशास्त्री हैं अपने यहाँ राम आहूजा। इन्होंने शोध के जो चरण हैं वो बताए हैं कि अध्ययन समस्या का निर्धारण, शोध प्रारूप तय करना, निदर्शन की योजना, आंकड़ा संकलन, आंकड़े का विश्लेषण और प्रतिवेदन तैयार करना, ये राम आहूजा के अनुसार शोध के चरण हैं। सी आर कोठारी के अनुसार अगर जो हम शोध के चरणों के बारे में जानेंगे तो इसमें शोध समस्या का निर्धारण, गहन साहित्य सर्वेक्षण, हाइपोथेसिस यानी उपकल्पना का निर्माण, शोध प्रारूप का निर्माण, निदर्शन प्रारूप निर्धारण, आंकड़ों का संकलन, प्रोजेक्ट का संपादन, आंकड़ों का विश्लेषण, उपकल्पनाओं का विश्लेषण, सामान्यीकरण और विवेचन, रिपोर्ट तैयार करना और परिणामों का प्रस्तुतिकरण या निष्कर्षों का औपचारिक लेखन, ये शोध के प्रमुख चरण हैं। अब आइए इस पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। नियंत्रित समूह शर्त प्रयुक्त होती है किसमें? तो प्रयोगात्मक शोध में। किसी राष्ट्रीयकृत बैंक की कार्यकारी क्षमता की जांच करना चाहते हैं तो आप क्या अपनाएंगे? क्षेत्र प्रतिचयन अपनाएंगे। एक शोध पत्र शोध कार्य की रिपोर्ट होता है जिसका आधार क्या होता है? तो प्राथमिक और द्वितीयक आंकड़े दोनों शोध पत्र के रिपोर्ट के आधार होते हैं। और देखिए, न्यूटन के गति के नियम के तीन मूल सिद्धांत प्रस्तुत किए गए, उनके इस शोध को वर्गीकृत किया गया है किसमें? तो मूलभूत शोध के रूप में न्यूटन के गति विषयक सिद्धांतों को वर्गीकृत किया गया है। दोस्तों, शोध में प्रतिदर्श या प्रतिदर्शन शब्द आता है। सैंपलिंग ये क्या होता है? तो आप जान लीजिए, शोधकर्ता अपने शोध के लिए जनसंख्या से निश्चित संख्या में कुछ सदस्यों या वस्तुओं का चयन करता है और इस चयनित संख्या को व्यवहार परक शोध में प्रतिदर्श या सैंपल कहा जाता है। प्रतिदर्श चयन करने की प्रविधि को प्रतिदर्शन या सैंपलिंग कहा जाता है। उदाहरण के रूप में जैसे कोई शोधकर्ता किसी विश्वविद्यालय के दस हज़ार छात्रों में से एक हज़ार छात्रों या सौ छात्रों को अपने शोध में शामिल करने के उद्देश्य से चयन कर लेता है, तो ये एक हज़ार या सौ छात्रों का चुना हुआ समूह प्रतिदर्श कहलाएगा और दस हज़ार छात्रों की संख्या जनसंख्या कहलाएगा। इस प्रक्रिया को सैंपलिंग कहा जाता है। दोस्तों, जनसंख्या से तात्पर्य ऐसे व्यक्तियों या वस्तुओं से होता है जिसे शोधकर्ता अपने शोध के संदर्भ में स्पष्ट रूप से परिभाषित करता है, उसकी पहचान करके रखता है, जैसे शिक्षकों का समूह, सभी डॉक्टरों का समूह, इंजीनियरों का समूह आदि। और जनसंख्या सामान्यतः दो प्रकार की होती है, एक तो फाइनाइट पॉपुलेशन और इनफाइनाइट। तो देखिए, परिमित जनसंख्या वैसे जनसंख्या को कहा जाता है जिसके सदस्यों की गिनती की जा सकती है, जैसे सभी इंजीनियरों का समूह। और अपरिमित जनसंख्या जो है वो वैसी जनसंख्या है जिसके सदस्यों की गिनती नहीं की जा सकती, जैसे नदी में मछलियों की संख्या। अब आइए देखते हैं परीक्षा दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्नों को। वह चर जिसका हम औसतांक यानी माध्य और मानक विचलन निकाल सकते हैं वो नापे जाते हैं कैसे? तो ये अंतराल मापने से नापे जाते हैं। परिकल्पना का तात्पर्य क्या है? तो ये संभावित उत्तर परिकल्पना का तात्पर्य है। अगला प्रश्न है, एक अनुसंधानकर्ता किसी शहरी क्षेत्र में एक राजनीतिक दल विशेष की संभावनाओं के अध्ययन के लिए इच्छुक है, इस अध्ययन को क्या देनी चाहिए इस अध्ययन के अंतर्गत? तो प्रश्नावली। परिकल्पना के संदर्भ में सही क्या है? तो यह केवल नर परिकल्पना है जिसका परीक्षण किया जा सकता है। और एपीए शैली के संदर्भ प्रारूप के मूलभूत नियम क्या हैं? तो लेखकों के नाम उल्टा करके लिखें, लंबी कृतियों जैसे पुस्तकों और जनरल के शीर्षक तिरछा करके लिखें और संदर्भ सूची प्रविष्टियों का वर्णानुक्रम में सूचीयन करें।
प्रतिदर्श के बारे में अभी हम लोग सैंपलिंग या प्रतिदर्शन के बारे में पढ़ रहे थे। कर्लिंगर के अनुसार दोस्तों, किसी जनसंख्या या समष्टि के उस जनसंख्या के प्रतिनिधि रूप में किसी भी संख्या का चयन प्रतिदर्शन कहलाता है। इसकी कुछ विशेषताएं भी होती हैं, जैसे प्रतिदर्श एक निश्चित संख्या में जनसंख्या से चयन किया गया सदस्यों का समूह होता है और प्रतिदर्श प्रतिनिधिक हो इसके लिए आवश्यक है कि उसका चयन पूर्वाग्रह से स्वतंत्र होना चाहिए। प्रतिदर्श को प्रतिनिधिक होने के लिए ये भी जरूरी है कि जनसंख्या समष्टि अच्छी तरह से परिभाषित हो। व्यवहार परक शोधों में प्रयुक्त होने वाले प्रतिदर्शन या सैंपलिंग को दो भागों में बांटा जाता है। तो ये कौन-कौन से भाग हैं? ये हैं दोस्तों संभाविता प्रदर्शन और असंभाविता प्रदर्शन। संभाविता प्रदर्शन तीन तरह के, साधारण यादृच्छिक प्रतिदर्शन, स्तरित यादृच्छिक प्रतिदर्शन और क्षेत्र या गुच्छ प्रतिदर्शन होता है। और इसी तरह असंभाविता प्रतिदर्शन में कोटा, प्रासंगिक, उद्देश्यपूर्ण, क्रमबद्ध, हिमकंदुक, संतृप्त प्रतिदर्शन और घनीभूत प्रतिदर्शन शामिल हैं। आइए देख लेते हैं इन सभी के बारे में। संभाविता प्रतिदर्शन या प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग क्या है? तो ऐसे प्रतिदर्शन जिसमें जनसंख्या के सदस्यों का प्रतिदर्श में सम्मिलित किए जाने की संभावना ज्ञात होती है। इसमें साधारण यादृच्छिक प्रतिदर्शन और इस सैंपलिंग में जनसंख्या के प्रत्येक सदस्य को प्रतिदर्श में सम्मिलित किए जाने की संभावना बराबर होती है। साथ ही साथ किसी एक सदस्य का चयन दूसरे सदस्य के चयन पर आधारित न होकर जो है स्वतंत्र होता है। गिलफोर्ड का मानना है कि साधारण यादृच्छिक प्रतिदर्शन जो है ये आ, सबसे महत्वपूर्ण परिभाषा ये है कि ये जनसंख्या से व्यक्तियों को चुनने का ऐसा ढंग है जिसमें जनसंख्या के प्रत्येक व्यक्ति को चुने जाने की संभावना बराबर होती है। किसी एक व्यक्ति का चयन किसी भी तरह दूसरे व्यक्ति के चयन से जुड़ा नहीं होता है। तो संभाविता प्रतिदर्शन जो है इसके लाभ ये हैं कि साधारण यादृच्छिक प्रतिदर्शन में आप जान लीजिए कि जनसंख्या के प्रत्येक सदस्य का चयन होने की संभावना जो है बराबर बराबर होती है। किसी एक सदस्य का चयन दूसरे सदस्य के चयन से अंतर्बद्ध नहीं होता है। और आप जान लीजिए दोस्तों, यह प्रतिदर्शन एक सरल और सुगम विधि है। इसकी प्रविधि को समझना काफ़ी आसान है। इसमें श्रम और धन की काफ़ी बचत होती है और इस प्रतिदर्शन में त्रुटि को आसानी से ज्ञात किया जा सकता है। इसमें दूसरा है स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैंपलिंग या स्तरित यादृच्छिक प्रतिदर्शन।
इसमें शोधकर्ता जनसंख्या की कुछ ज्ञात विशेषताओं के अनुरूप प्रतिदर्श का चयन करने की कोशिश करता है और एरिया या गुच्छ प्रतिदर्शन में सर्वे शोध में इसका प्रयोग अधिक किया जाता है, जहां जनसंख्या बड़ा तो होता ही है, काफ़ी बड़े क्षेत्र में इसमें लोग बिखरे हुए भी होते हैं। अगर क्षेत्र प्रतिदर्शन की बात करें तो इसमें कई इकाइयों में से कुछ इकाइयों का यादृच्छिक या रैंडमली चयन करके फिर उन इकाइयों से कुछ व्यक्तियों का यादृच्छिक ढंग से चयन किया जाता है। कर्लिंगर के शब्दों में गुच्छ प्रतिदर्शन जो होता है दोस्तों, यानी एरिया या क्लस्टर सैंपलिंग, इसका प्रयोग सर्वे में सर्वाधिक होता है। इकाइयों या सेटों या उपसेटों का क्रमिक यादृच्छिक प्रतिदर्शन होता है। गुच्छ प्रतिदर्शन के लाभ क्या हैं? तो यहाँ बड़े जनसंख्या के भौगोलिक क्षेत्रों में से कुछ क्षेत्रों का यादृच्छिक ढंग से चयन कर मात्र उसी क्षेत्र के लोगों के विचारों का अध्ययन करता है। इसमें समय, श्रम और धन की बचत होती है और इसमें लचीलेपन का गुण होता है। परीक्षा दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं, तो आइए देखते हैं। दोस्तों, उपलब्धि परीक्षण प्रायः प्रयुक्त किए जाते हैं शिक्षण के पश्चात सीखने की मात्रा के मूल्यांकन के लिए। अध्यापक विद्यार्थियों के अधिगम की कठिनाइयों को ज्ञात करना चाहता है, इसके लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? तो नैदानिक परीक्षण। नैदानिक परीक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है? अकादमिक कठिनाइयों का जो कारण है उनका पता लगाना। सोशियोग्राम तकनीक का प्रयोग किया जाता है तो मानवीय संबंधों के अध्ययन के लिए। फिनोमिनोलॉजी शब्द की प्रक्रिया संबंधित है किससे? तो गुणात्मक शोध से। एक प्रक्रिया के रूप में शोध का अर्थ स्पष्ट करने के लिए प्रासंगिक नहीं है तो वस्तुनिष्ठ अवलोकन। मान्यताएं निर्मित करने का आधार क्या है? तो देश की सांस्कृतिक पृष्ठभूमि ये मान्यताएं निर्मित करने का आधार है। शोध प्रक्रिया का लक्ष्य होता है कैसा? तो परिकल्पना का सत्यापन करना। पश्च अन्वेषण और साधन लक्ष्य, साधन साध्य विश्लेषण उदाहरण है किससे? तो ये स्वतः शोध से संबंधित हैं। और क्रियात्मक शोध रणनीति की चक्रीय प्रकृति को इंगित करता है। इसमें नियोजन, क्रियान्विति, प्रेक्षण और गहन चिंतन शामिल है। दोस्तों, प्रतिदर्शन में जो असंभविता प्रतिदर्शन है, इसमें कुछ प्रमुख प्रकार इसके इस तरह से हैं असंभविता प्रदर्शन के। तो एक तो कोटा सैंपलिंग होता है और कोटा प्रतिदर्शन एक तरह का असंभावित प्रतिदर्शन है जिसमें जनसंख्या के स्तर जैसे यौन, प्रजाति, क्षेत्र और इसी तरह के अन्य स्तरों के ज्ञान के आधार पर प्रतिदर्श की संख्याओं को चुना जाता है, जो कुछ खास शोध उद्देश्यों के लिए प्रतिनिधिक, विशिष्ट और उपयुक्त होते हैं। इसके लाभ क्या-क्या हैं? तो कोटा प्रतिदर्शन संभाविता और असंभाविता प्रतिदर्शन की अन्य विधियों से कम खर्चीली है। कोटा प्रतिदर्शन को उस परिस्थिति में अधिक पसंद किया जाता है जहां शोधकर्ता को एक स्थूल और तीव्र परिणाम चाहिए और कोटा प्रतिदर्शन में परिणाम में बाह्य वैधता हो, होती है।
इसका दूसरा प्रकार दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है। दूसरा प्रकार क्या है इसका? तो इसका दूसरा प्रकार जो है वो प्रासंगिक प्रतिदर्शन है और ये ऐसा असंभाविता प्रतिदर्शन है जिसमें सबसे अधिक स्थूल और अपक्व माना गया है। सैंपलिंग की वह विधि जिसमें शोधकर्ता उन सभी व्यक्तियों को अपने प्रतिदर्श में शामिल करने के लिए चुन लेता है जो उसे सरलतापूर्वक उपलब्ध हो जाते हैं। स्नोबॉल सैंपलिंग क्या है? तो ये एक ऐसा असंभाविता प्रदर्शन है जिसका प्रयोग शोधकर्ता उस परिस्थिति में करता है जब वह व्यक्तियों के बीच अनौपचारिक सामाजिक संबंधों का अध्ययन करना चाहता है। इसका स्वरूप मूलतः समाजमिति होता है। इसमें किसी सीमित समूह या संगठन में सभी सदस्यों को जो है ये अपने अपने दोस्तों और संगियों की पहचान करने को कहा जाता है और इस तरह शोधकर्ता के सामने समूह में दोस्तों का एक समूह उभर कर आता है जिससे उसे समूह के पूर्व सामाजिक पैटर्न का ज्ञान हो जाता है। तो इसमें आपने सैंपलिंग के प्रकारों को पढ़ लिया है। अब आइए दोस्तों परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्नों पर एक नज़र डाल लेते हैं। नवाचार या इनोवेशन एक ऐसा विचार है जिसमें व्यक्ति नवीनता का अनुभव करता है। ये कथन किसका है? तो ये ई एम रोजर्स का कथन है। यूजीसी के गौण प्रोडक्ट प्रोजेक्ट ज़्यादातर होते हैं किसके? तो क्रियात्मक अनुसंधान के। शोध में प्रतिभाग करने से अभ्यासकर्ता में सुधार होने के साथ कार्य परिस्थितियों में भी सुधार की संभावना है क्रिया क्रियात्मक शोध के। और शोध नैतिकता का विषय दोस्तों, इसमें विषय शोध में संगत माना जाता है किसको? तो प्रदत्त संकलन तथा विवेचन के चरण में शोध नैतिकता का विषय शोध में संगत माना जाता है। अगला प्रश्न है, तात्कालिक उपयोग में आने वाली अनुसंधान धारा क्या है? तो ये क्रियात्मक अनुसंधान है। और शोध कार्य करने की प्रक्रिया में परिकल्पना को सूत्रबद्ध करने के पश्चात क्या आता है? तो परिकल्पना के बाद आंकड़ों का एकत्रीकरण आता है। अगला प्रश्न है, प्रतिवेदन प्रारूप औपचारिक रूप में निर्दिष्ट होता है तो डायरेक्ट स्तरीय शोध पत्र। सृजनशीलता और समीक्षात्मक चिंतन के संपोषण की अधिक क्षमता किसमें है? तो कार्यशाला में भागीदारी क्रियाकलाप में। अगला प्रश्न है कि जब सामाजिक शोध की योजना बनाई जाए तो बेहतर क्या होगा? तो उत्तर है खुले दिमाग से विषय के बारे में सोचना। अगला प्रश्न है क्लास कम्युनिकेशन यानी कक्षा संप्रेषण किसका आधार है? तो ये सामाजिक पहचान का। संप्रेषण प्रतिभागियों का चयन प्रभावित होता है कैसे? सानिध्य, उपयोगिता, अकेलापन के कारक द्वारा। और लास्ट में आगमनात्मक तर्क आधारित है किस पर? तो उत्तर है प्रकृति की समरसता पर आगमनात्मक तर्क आधारित है।
तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। विभिन्न परीक्षाओं के लिए उपयोगी research के बारे में आपने इसमें पढ़ा। शोध, इसका अर्थ, प्रकार और शोध की प्रमुख प्रणालियाँ कौन-कौन सी हैं, इनके बारे में विस्तार से आपने पढ़ा। और इस अध्याय के अध्ययन के क्रम में आपने उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी पढ़ा है जो आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं, तो आप इनको तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।